नमस्कार, मैं हूँ Sanjay Kishore. साल 2007 भारतीय क्रिकेट के लिए बड़ा उथल पुथल भरा रहा। राहुल द्रविड़ की कप्तानी में भारतीय टीम वेस्टइंडीज में 50 वर्ष का वर्ल्ड कप खेलने गई। टीम में द्रविड़ के अलावा सचिन तेंदुलकर, सौरव गांगुली, वीरेंद्र सहवाग, अनिल कुंबले, जहीर खान, युवराज सिंह, हरभजन सिंह जैसे दिग्गज खिलाड़ी थे। टीम में दो विकेटकीपर थे, दिनेश कार्तिक और युवा mahendra singh dhoni. भारत के लिए वर्ल्ड कप बेहद निराशाजनक साबित हुआ। पहले ही मैच में बांग्लादेश से भारतीय टीम पाँच विकेट से हार गई और ये बड़ा उलटफेर हो गया। दूसरे मैच में भारतीय टीम बरमूडा को हराने में कामयाब रही, मगर तीसरे मैच में श्रीलंका ने उनहत्तर रनों से हराकर भारतीय टीम को वर्ल्ड कप से बाहर कर दिया। भारत पहले ही राउंड में बाहर हो गई। 50 वर्ष के इस वर्ल्ड कप के बाद उसी साल सितंबर में दक्षिण अफ्रीका में आईसीसी वर्ल्ड T20 खेला जाना था। वर्ल्ड T20 के पहले भारतीय क्रिकेट टीम में एक बड़ी घट-, घटना घटी जो बाद में महत्वपूर्ण साबित हुई। राहुल द्रविड़ ने कप्तान पद से इस्तीफा दे दिया और टीम के वरिष्ठ खिलाड़ियों सचिन तेंदुलकर और सौरव गांगुली को भी मना लिया कि वे T20 World Cup खेलने दक्षिण अफ्रीका नहीं जाएं। इन तीनों ने बीसीसीआई के चयनकर्ताओं को सलाह दी कि लंबे बालों वाले 26 साल के युवा mahendra singh dhoni को टीम का कप्तान बना दिया जाए। उस समय सचिन और द्रविड़ चौंतीस चौंतीस साल के थे और गांगुली एक साल बड़े 35 साल के थे। आज फॉर्म के लिए संघर्ष कर रहे विराट कोहली 33 साल के हो चुके हैं और फिटनेस की समस्या से जूझते रहे रोहित शर्मा 35 साल के हैं। क्या इतिहास दोहराया जा सकता है? क्या अक्टूबर में ऑस्ट्रेलिया में होने वाले T20 World Cup के लिए टीम की कमान 28 साल के हार्दिक पांड्या को नहीं सौंप देनी चाहिए? पहले ही सीजन और पहली बार कप्तानी कर हार्दिक पांड्या गुजरात को आईपीएल का चैंपियन बना चुके हैं और, और अपनी काबिलियत साबित कर चुके हैं। वहीं आईपीएल में रोहित शर्मा, विराट कोहली और केएल राहुल वनडे की गति से T20 खेलते नजर आए। ऐसे में क्या वर्ल्ड कप की टीम में इनकी जगह बनती है? बनती भी है तो सिर्फ अनुभव के कारण। आज राहुल द्रविड़ टीम के मुख्य कोच हैं और सौरव गांगुली बीसीसीआई के अध्यक्ष। क्या एक बार फिर द्रविड़ और गांगुली टीम के हित में कड़ा फैसला लेंगे? अगर आप इस साल भारतीय बल्लेबाजों के परफॉर्मेंस पर नजर डालेंगे तो टीम में विराट कोहली और यहां तक कि रोहित शर्मा की मौजूदगी पर आप भी सवाल उठाने लगेंगे। 2022 में इन खिलाड़ियों का औसत देख लीजिए। रविंद्र जडेजा ने 123 के औसत से सबसे अच्छा उनका जो औसत है। दीपक हुड्डा दूसरे नंबर पर हैं, श्रेयस अय्यर तीसरे, अट्ठावन दशमलव पाँच शून्य उनका औसत है। वेंकटेश अय्यर चौथे, संजू सैमसन चौवालीस दशमलव छः छः के औसत से पांचवें नंबर पर है। हार्दिक पांड्या छठे नंबर पर है और सूर्य कुमार यादव सातवें नंबर पर, ईशान किशन आठवें नंबर पर, दिनेश कार्तिक नौवें नंबर पर है, ऋषभ पंत दसवें नंबर पर और विराट कोहली ग्यारहवें नंबर पर है। टॉप टेन में विराट कोहली और रोहित शर्मा नहीं है। अगर हम औसत की बात करें तो औसत के आधार पर मौजूदा खिलाड़ियों में कोहली ग्यारहवें और रोहित शर्मा बारहवें नंबर पर है। साल 2007 में भारतीय टीम के खिलाड़ियों की औसत उम्र 23 साल थी। कप्तान धोनी 26 के थे। उनतीस साल का अजीत अगरकर सबसे उम्र दराज खिलाड़ी थे, जबकि सहवाग तब 28 साल के थे। 18 साल के पीयूष चावला सबसे युवा खिलाड़ी थे। रोहित शर्मा जो मौजूदा टीम के कप्तान हैं, 20 साल के थे। युवराज सिंह और गौतम गंभीर 25-25 साल के, हरभजन सिंह 27 साल के थे। धोनी की कप्तानी में युवा टीम ने पहले T20 World Cup जीतकर इतिहास रच डाला, जबकि टूर्नामेंट के पहले भारत ने सिर्फ एक टी ट्वेंटी मैच खेला था। पिछले साल अक्टूबर में खेले गए T20 World Cup में भारतीय टीम में 9 खिलाड़ी 30 प्लस थे, 30 प्लस थे। नतीजा सामने था। उम्र सब कुछ नहीं होती है, माना अनुभव का भी अपना अलग महत्व है, लेकिन क्रिकेट के सबसे छोटे फॉर्मेट में युवा खिलाड़ी बेहतर साबित हो सकते हैं। 2007 में भी क्रांतिकारी फैसले से जीत मिली थी, इस बार भी कड़े फैसले लेने का वक्त है। आज बस इतना ही। क्रिकेट और स्पोर्ट्स की दुनिया की तमाम खबरों के लिए हमारे यूट्यूब चैनल एनडीटीवी इंडिया और NDTV Sports हिंदी को सब्सक्राइब करना नहीं भूलें। साथ ही आप ट्वीट कर सकते हैं, मेरा ट्विटर हैंडल है एट सेन किशोर। बहुत बहुत धन्यवाद और नमस्कार।